आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, StudyIQ पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। ना खाता ना वही, जो चचा केसरी कहे वही सही। तो आज हम sitaram kesri की बायोग्राफी को रिव्यू करने वाले हैं दोस्तों। sitaram kesri की बात करें तो ये अध्यक्ष रहे हैं congress के 1996 से लेकर 1998 तक, और सिर्फ देशों में ही तख्ता पलट नहीं हुआ है, पार्टीज में भी तख्ता पलट हुआ है। sitaram kesri अपनी कुर्सी छोड़ने को तैयार नहीं थे, लेकिन इधर सोनिया गांधी तैयार खड़ी थी कि हमको तो टेक ओवर करना है, और sitaram kesri का फिर तख्ता पलट किया गया। ऐसा बोला जाता है कि इनको बाथरूम तक में बंद कर दिया गया था। वो कहानी क्या है हम देखेंगे। पिछले साल जब मोदी जी इलेक्शंस में बिजी थे, रैलीज कर रहे थे, छत्तीसगढ़ के इलेक्शंस थे, तब उन्होंने बताया था, sitaram kesri का उन्होंने नाम लिया था कि congress ने जो sitaram kesri के साथ किया वो बहुत सही नहीं किया, और 2000 में इनका देहांत हो गया था। तो आज हम इनकी बायोग्राफी देखेंगे। वैसे बता दूं दोस्तों, मैंने sitaram kesri की का जिक्र कई बार किया है। मैंने प्राइम मिनिस्टर सीरीज और प्रेसिडेंट सीरीज कवर की है। इंडिया आफ्टर इंडिपेंडेंस आपको पूरी तरीके से पता चल जाएगा दोस्तों, 1947 से लेकर 2019 तक क्या हो रहा था, सारे प्रधानमंत्रियों की बायोग्राफी और राष्ट्रपतियों की बायोग्राफी मैंने कवर किया। आप देख लीजिएगा, लेक्चर सारे अवेलेबल है, ठीक है। तो आज हम sitaram kesri की बात करेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। सिद्धंत को रिकनेक्ट मेरा फेसबुक पेज है, सिद्धांत अग्निहोत्री के नाम से मेरी फेसबुक प्रोफाइल है। दोनों ही जगह आप लेक्चर की पीडीएफ ले सकते हैं, सवाल भी पूछ सकते हैं। StudyIQ के टैबलेट और पेन ड्राइव कोर्सेज हर एग्जाम्स के लिए आते हैं। अपने नंबर से कॉल करिए, वेबसाइट विजिट करिए। अब मैं ट्विटर पे भी आ गया हूं दोस्तों, ये मेरी आईडी है, आप मुझे यहाँ पे फॉलो कर सकते हैं। sitaram kesri की बात करें तो इनका जन्म 1916 में हुआ था। दानापुर पटना, बिहार की राजधानी है पटना, तो पटना में ये जन्मे। अब जब सीतारा, sitaram kesri का जन्म हुआ तो भारत में गांधी जी बहुत ज्यादा एक्टिव थे, महात्मा गांधी बहुत ज्यादा एक्टिव थे, और sitaram kesri के लिए भी वो आइडल बने। sitaram kesri एक सोशलिस्ट लीडर थे। जब भी आप उनको देखेंगे, अब तो उनका देहांत हो चुका है, दो हज़ार दो हज़ार में उनका देहांत हो गया था sitaram kesri का, लेकिन जब भी आप उनको देखेंगे वो टोपी लगा के घूमते थे और अंग्रेजी नहीं आती थी। मकान भी इनका, इतने बड़े पॉलिटिशियन थे लेकिन इनके, इनका अपना मकान नहीं था, ठीक है। तो हम ये देखते हैं कि उस समय गांधी जी बहुत ज्यादा एक्टिव थे। 1919 के बाद आपको पता ही है जलियांवाला बाग कांड हुआ, फिर 1920 में नॉन कॉपरेशन मूवमेंट स्टार्ट हुआ। ये सब कुछ sitaram kesri का परिवार देख रहा था। बहुत ही अमीर परिवार से नहीं आते थे, ठीक है, sitaram kesri. अब 1930 में जब दूसरा फेज शुरू हुआ सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट का, जब लाहौर सेशन में पूर्ण स्वराज ये रेजोल्यूशन पास हुआ कि अब हमको डोमिनियन स्टेटस नहीं चाहिए, अब हमको आजादी चाहिए, तब sitaram kesri पूरी तरीके से एक्टिव हो गए और सिर्फ 13 साल की उम्र में उन्होंने ये सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट में पार्ट लिया। और उसके बाद इनको कई बार जेल में बंद किया गया, कई बार इनको जेल में बंद किया गया, लेकिन फिर भारत आजाद हो गया। और 1967 में ये कटिहार से चुन के आए, कटिहार से इन्होंने इलेक्शन लड़ा और चुन के आए, और उसके बाद इन्होंने Indian National Congress ज्वाइन कर ली और Indian National Congress के ही साथ रहे वो ताउम्र, Indian National Congress के ही मेंबर रहे लाइफ टाइम तक। अब उस समय इंदिरा गांधी थी, ये भी आपको पता है। तो हम देखते हैं कि 1967 में चुन के आए और 1973 में इनको बिहार congress का अध्यक्ष बनाया गया।
और 1980 में इनको congress का कोषाध्यक्ष बनाया गया। और 1980 से लेकर 1996 तक 16 साल तक ये congress के कोषाध्यक्ष रहे। ट्रेजरी को देखते थे ये, फंडिंग कैसे हो रही है, उसको मैनेज कैसे करना है, ये सब sitaram kesri देखते थे। अब दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट इवेंट आया 1996 में। हुआ क्या, चलिए हम बात करते हैं। देखिए 1991 में राजीव गांधी को असैसिनेट कर दिया गया, आपको पता ही है। उसके बाद इलेक्शन हुए और भारत एक तरीके से बिकने के कगार पे था, ठीक है। 1991 में भारत बहुत, भारत की हालत बहुत खराब हो गई थी, गल्फ वॉर हो गया था, भारत के पास पैसे नहीं बचे थे। तो ये पूरा का पूरा किस तरीके से सोना गिरवी रखा गया है सब मैंने कवर किया है, प्राइम मिनिस्टर सीरीज आप देख लीजिएगा। तो जब राजीव गांधी को असैसिनेट किया गया तो एक बहुत ही जबरदस्त प्राइम मिनिस्टर पीवी नरसिम्हा राव आए। पीवी नरसिम्हा राव और sitaram kesri की ज्यादा बनती नहीं थी। यह भी कहा जाता है कि पीवी नरसिम्हा राव को हटाने का सबसे बड़ा काम sitaram kesri ने किया और बाद में उनके साथ भी वही हुआ। तो पीवी नरसिम्हा राव आए, उन्होंने एलपीजी रिफॉर्म, मनमोहन सिंह और पीवी नरसिम्हा राव ने एलपीजी लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन, ग्लोबलाइजेशन, मतलब हमारी इकोनॉमी को खोल दिया। अब जो सोशलिस्ट लीडर थे, ये तो कैपिटलिस्ट मॉडल है ना, अब यहां पे बाहर से भर भर के इन्वेस्टमेंट आया, बहुत सारी, बहुत सारे टैक्सेस कम किए गए, टैरिफ्स हटाए गए ताकि बाहर की कंपनीज यहां पे इन्वेस्ट करें, लेकिन ये कैपिटलिस्ट मॉडल है तो बहुत सारे सोशलिस्ट लीडर को यह पसंद नहीं आया, जिसमें sitaram kesri भी थे, ठीक है। तो 1996 तक तो सब कुछ ठीक रहा, congress ने बढ़िया सरकार चलाई, पीवी नरसिम्हा राव प्रधानमंत्री बने। लेकिन 1996 के बाद का जो वक्त था दोस्तों, ये बड़ा डेंजरस था। डेंजरस मतलब congress पार्टी के लिए तो काफी ज्यादा डेंजरस, क्योंकि इसी दौरान दोस्तों तीन प्रधानमंत्री आए और तीन प्रधानमंत्री गए। जब राजीव गांधी को असैसिनेट किया गया था तो सोनिया गांधी से बोला कि आप टेक ओवर कर लीजिए, गांधी परिवार के सारे सदस्यों की बायोग्राफी मैंने रिव्यू की है। तो सोनिया गांधी से बोला गया आप टेक ओवर कर लीजिए, लेकिन सोनिया गांधी ने पॉलिटिक्स में आने से मना कर दिया। लेकिन 1996 में हम देखते हैं कि sitaram kesri को अध्यक्ष बना दिया गया। अब जब sitaram kesri को अध्यक्ष बनाया गया और 1996 में इलेक्शन हुए तो राम रथ पे सवार बीजेपी ने कमाल कर दिया। बीजेपी को 161 सीटें मिली और congress को सिर्फ 140। और यह पहली बार हुआ था जब किसी को बहुमत नहीं, ना बीजेपी को ना congress को। तो दोस्तों फिर आपको याद ही है 1996 में बीजेपी के पास ज्यादा सीटें थी, बीजेपी को पता था, अटल बिहारी वाजपेयी को पता था कि हम सरकार नहीं बना पाएंगे, उसके बावजूद उन्होंने दावा पेश किया। 13 दिन के अंदर यह सरकार गिर गई। और उसके बाद वो ऐतिहासिक भाषण जो दिया अटल बिहारी वाजपेयी ने, 1 घंटे का, यूट्यूब पे अवेलेबल है कि सरकारें आएंगी जाएंगी, सबसे फेमस लाइन उनकी, सरकारें आएंगी जाएंगी, बनेंगी बिगड़ेंगी, लेकिन ये देश नहीं बिगड़ना चाहिए, ये देश जिंदा रहना चाहिए, ठीक है ना। तो 13 दिन में यहां पे बीजेपी की सरकार गिर गई। तो अब किसकी सरकार? तो सबसे पहले यहां पे देवेगौड़ा को प्राइम मिनिस्टर बनाया गया, देवेगौड़ा को प्राइम मिनिस्टर बनाया गया। अब देवेगौड़ा को प्राइम मिनिस्टर बनाया तो गया, लेकिन congress क्या करती थी, सपोर्ट वापस ले लेती थी। और ये sitaram kesri का पूरा दिमाग होता था, क्योंकि अध्यक्ष तो वही थे ना congress के।
उसके बाद आई के गुजराल है, इंदर कुमार गुजराल जब प्राइम मिनिस्टर बने, उनसे भी, उनका भी यही हाल हुआ। उनको पता था, जितने भी प्रधानमंत्री यहां पे बन रहे थे उन सबको पता था कि हमारा हाल क्यों, क्या होने वाला है, ठीक है, कि congress तो समर्थन वापस ले ही लेगी, और यही करती थी congress. तो 1998 तक चला ये सब कुछ, तीन प्रधानमंत्री आए, तीन प्रधानमंत्री गए, मतलब टोटल तीन ही है, ठीक है, अटल बिहारी वाजपेयी, देवेगौड़ा और आई के गुजराल। अब इधर sitaram kesri के मन में यह था कि मैं प्रधानमंत्री बन सकता हूं, और इसके चांसेस भी बहुत ज्यादा थे। sitaram kesri उस समय प्रधानमंत्री बन सकते थे, और sitaram kesri जब भी कोई लाल बत्ती वाली गाड़ी को देखते थे, बटरफ्लाईज इन द स्टमक कहते हैं ना, कि उनको लगता था कि यार ये सब लोग ज्यादा पढ़े लिखे नहीं, काबिल नहीं, ये सब लोग इतनी बड़ी बड़ी गाड़ियां लेके मिनिस्टर बन गए हैं, तो मैं तो बिल्कुल प्रधानमंत्री बनूंगा। अब sitaram kesri के मन में कहीं तो ललक थी, लेकिन congress वाले ही नहीं चाहते थे, और बहुत सारे लीडर्स भी। उसका रीजन क्या था दोस्तों, उसका रीजन मैं बताता हूं। sitaram kesri जो थे वो एक तो अंग्रेजी नहीं जानते थे, वो ज्यादा पढ़े लिखे तो थे नहीं, अंग्रेजी नहीं जानते थे। जो साउथ के लीडर्स होते थे वो उनसे बात नहीं कर पाते थे, संवाद करने में बहुत ज्यादा प्रॉब्लम होती थी sitaram kesri से, ठीक है। दूसरी चीज ये है दोस्तों कि sitaram kesri, जो congress में ही बहुत सारे लोग थे वो sitaram kesri से इत्तेफाक नहीं रखते थे। sitaram kesri का थोड़ा अलग मानना था, वो सोशलिस्ट आइडियाज में चलते थे, लेकिन यहां पे हम देखते हैं कि congress का ये नहीं मानना था। दूसरी एक और, sitaram kesri महागठबंधन चाहते थे। वो चाहते थे कि मुलायम सिंह यादव, लालू प्रसाद यादव और उस समय काशीराम सबको लेके आए एक महागठबंधन बनाए। congress ऐसा बिल्कुल भी नहीं चाहती थी। तो बहुत ज्यादा मतभेद थे। sitaram kesri का अलग फैक्शन था, और एक समय पे 1996 से लेकर 1998 तक congress मतलब sitaram kesri. और उसके बाद फिर सोनिया गांधी को लाने की जद्दोजहद चलने लगी। जब इतनी ज्यादा प्रॉब्लम्स तो सोनिया गांधी को लेके आओ, तो सोनिया गांधी ये मान गई कि 1998 में वो बनेगी अध्यक्ष, लेकिन अब अध्यक्ष पद पे तो sitaram kesri बैठे हैं, तो इनको हटाया कैसे जाए। तो पहले तो मनाने की कोशिश की गई sitaram kesri को कि आप अच्छे से इस्तीफा दे दीजिए, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन sitaram kesri ऐसे कोई कुर्सी थोड़ी ना छोड़ता है। जब इतनी ज्यादा अनस्टेबिलिटी हो और sitaram kesri को यह लग रहा था कि मैं प्राइम मिनिस्टर बन सकता हूं, तो वो क्यों छोड़ेंगे गद्दी अपनी, वो नहीं छोड़ेंगे। और sitaram kesri का जो ग्रुप था, बहुत सारे जो नेता थे वो sitaram kesri के साथ थे, उन्होंने तो बिल्कुल बोल के रखा था कि आप मत छोड़िएगा। और इधर सोनिया गांधी को बहुत भड़काया जा रहा था कि sitaram kesri ऐसा कर रहे हैं, आपके बारे में ऐसा बोल रहे हैं, तो कुछ करिए। लेकिन ये सब पब्लिक इतना नहीं हुआ। फिर 1998 के इलेक्शन आए दोस्तों। अब 1998 के जब इलेक्शन हुए तो sitaram kesri को बिहार के इतने बड़े नेता, बिहार congress के अध्यक्ष रह चुके, चुनाव प्रचार से sitaram kesri को बिल्कुल दूर रखा गया।
उनको बिहार तक जाने नहीं दिया। और जब 1998 में इलेक्शंस हुए दोस्तों, तब और हालत खराब हो गई, क्योंकि 1998 में 1998 इलेक्शंस की बात करें तो यहां पे congress को 141 सीटें और बीजेपी को एक सौ इक्यासी सीटें मिल गई, तो बीजेपी का आंकड़ा और ज्यादा बढ़ गया। अब क्या किया जाए, आपको समझ ही में ना आए कि यार हां तो बीजेपी अब सरकार ये तो लगभग लगभग बना ही लेगी। उधर sitaram kesari को भी अब डर लग रहा था। sitaram kesari को हटाने का और भी रीजन था, ये फर्स्ट नॉन ब्राह्मण लीडर थे congress के। तो जो sitaram kesari पिछड़ी जाति से आते थे, तो जो अपर कास्ट के लोग थे उनकी sitaram kesari से बनती नहीं थी, और sitaram kesari के भी बहुत अच्छे व्यूज नहीं थे उनको लेके। जो ठाकुर थे, जो ब्राह्मण होते थे, उनको लेके ना sitaram kesari के बहुत अच्छे व्यूज थे, ना जो बड़े लीडर्स थे उनको उनके बहुत अच्छे sitaram kesari को लेके व्यूज थे। तो ये भी दोनों में मतभेद होता था। तो अब 1998 में जब congress पार्टी हारी, बहुत बुरी हार हुई थी दोस्तों, एक सौ इकतालीस सीटें मिली थी और बीजेपी को काफी सीटें मिली थी, एक सौ इक्यासी पे चली गई थी बीजेपी, बहुत बुरी हार हुई थी यहां पे congress की। तो congress ने, सोनिया गांधी ने सारा का सारा इल्जाम मढ़ दिया sitaram kesari के ऊपर, बड़ी चालाकी से, कि sitaram kesari पार्टी के अध्यक्ष है, बल्कि sitaram kesari अभी मैंने बताया वो तो प्रचार प्रसार भी नहीं कर रहे थे, लेकिन sitaram kesari के ऊपर सारा आरोप मढ़ दिया गया कि इन्हीं की वजह से हम हारे। अब यहां पे केसरी हटाओ अभियान चालू हो गया कि इनको हटाओ, अध्यक्ष पद से अब इनको इस्तीफा देना ही पड़ेगा। congress वर्किंग कमेटी की बार बार बैठकें हुई, प्रणब मुखर्जी के घर में पूरा प्लान बनाया गया, शरद पवार साथ थे इसमें, प्रणब मुखर्जी, अर्जुन सिंह, बहुत सारे नेता साथ थे। वैसे बता दूं sitaram kesari बहुत सारे नेताओं को भी लेके आए थे। sitaram kesari ने तारिक अनवर, अशोक गहलोत, अहमद पटेल, इन सबकी मदद की थी जब ये पॉलिटिक्स में आना चाहते थे, और इन सबको शीर्ष तक पहुंचाने में sitaram kesari का बहुत बड़ा हाथ था। तो 5 मार्च 1998 में बैठक होती है और उसके बाद sitaram kesari को भी लग गया था और वो अनाउंस कर देते हैं कि मैं इस्तीफा दे रहा हूं, लेकिन कुछ ही वक्त बाद उनका मन बदल जाता है, वो एकदम से अपने इस्तीफे को वापस ले लेते हैं। उन्होंने बोला कि खाली खाली मैंने मंशा जाहिर की थी, मैं इस्तीफा नहीं देने वाला हूं। लेकिन समझदार को इशारा काफी है। और अब सोनिया गांधी का जो या congress का जो बहुत बड़ा फैक्शन था, उनको यह पता लग गया था कि अब कुछ ना कुछ करना पड़ेगा वरना प्रॉब्लम हो जाएगी, congress पार्टी के फिर से दो टुकड़े हो सकते हैं। तो फिर उसके बाद आनन फानन में बैठकें बुलाई गई और बहुत सारी बैठकें चली 5 मार्च से लेकर 13 मार्च तक। और अल्टीमेटली हम देखते हैं दोस्तों कि 14 मार्च को फिर यह प्रस्ताव पास हुआ कि अब sitaram kesari को अध्यक्ष पद से इस्तीफा दे देना चाहिए। यह sitaram kesari को बिल्कुल नागवार गुजरा, ये बिल्कुल नागवार गुजरा। ये जो तख्ता पलट की कोशिश थी, एक तरीके से ब्लडलेस ट्रूथ कू था, इसमें खून थोड़ी ना बहा, ये तो सोची समझी साजिश रची गई sitaram kesari के खिलाफ। अब ये रचा जाना भी बहुत सारे लोग बोलते हैं ये सही भी था, है ना, क्योंकि केसरी के जो व्यूज थे वो कोई बहुत प्रोग्रेसिव व्यूज नहीं थे, कोई प्रोग्रेसिव आइडियाज नहीं थे, सब कुछ कुर्सी के लिए हो रहा था। और सोनिया गांधी जो कि अध्यक्ष उनको बहुत पहले ही बनना था, वो लेट आई पार्टी में, लेकिन अल्टीमेटली आ ही गई वो पार्टी में। और बहुत सारे लीडर्स भी इंक्लूडिंग प्रणब मुखर्जी, शरद पवार, ये सब हम देखते हैं सोनिया गांधी के साथ थे।
तो हालांकि शुरू में तो शरद पवार ने सोनिया गांधी को काफी मतलब ज्यादा अपोज किया था, ठीक है। शुरू में शरद पवार की भी बायोग्राफी मैंने रिव्यू किया, शुरू में बहुत ज्यादा अपोज किया था, लेकिन बाद में सब साथ हो गए थे, ठीक है। तो बैठकें हुई, तो जब बैठक में तेरह मार्च को यह बैठक हुई, ठीक है, और चौदह मार्च को यह प्रस्ताव पास हुआ कि अल्टीमेटली अब sitaram kesri को इस्तीफा दे देना चाहिए, तो sitaram kesri उठ के चले गए। उन्होंने बोला कि नहीं, ऐसा तो नहीं होगा। तो फिर यही बोला जाता है कि उनको बाथरूम में बंद कर दिया ताकि मीटिंग में ना आ पाए, क्योंकि sitaram kesri का मानना था कि वो इस्तीफा देंगे तो ऑल इंडिया congress जो कमेटी है, एआईसीसी का जो सेशन होगा उसी में ही देंगे, है ना। ये नहीं चाहता था क्योंकि मतलब congress ये नहीं चाहती थी क्योंकि बहुत ज्यादा बवाल हो सकता था, तो इसीलिए बोला जाता है कि उनको बाथरूम तक में बंद कर दिया गया था। लेकिन अल्टीमेटली इस प्रस्ताव को पास किया गया और सोनिया गांधी जो है, सोनिया गांधी को बहुत ज्यादा सपोर्ट था, सोनिया गांधी अध्यक्ष बनी, sitaram kesri कुछ नहीं कर पाए। sitaram kesri ने बोला था कि Sonia has come as a saviour, लेकिन यहां पे तुरंत ही जो नेम प्लेट थी sitaram kesri की उसको निकाल के कूड़ेदान में फेंक दिया गया और sitaram kesri से थोड़ी बदसलूकी भी की गई। जो congress के जो कार्यकर्ता थे उन्होंने sitaram kesri की धोती भी खींचने की कोशिश की, ऐसा भी बोला जाता है। लेकिन फिर सोनिया गांधी, ऐसा सोनिया गांधी को खुशी तो हुई वो अध्यक्ष बन गई, लेकिन सोनिया गांधी ये नहीं चाहती थी कि इस तरीके से वो अध्यक्ष बने। सोनिया गांधी को भी बहुत बुरा लगा। तो सोनिया गांधी जैसे ही सब कुछ खत्म हुआ तुरंत वो sitaram kesri के घर पे गई और sitaram kesri को उन्होंने एक महान नेता बताया। तो ये कहानी थी दोस्तों, इस तरीके से sitaram kesri को हटाया गया और 1996 से लेकर 1998 तक ये सब हुआ, ठीक है। और ये 14 मार्च को ये पूरा का पूरा जो रेजोल्यूशन है वो पास किया गया था। हालांकि sitaram kesri का अपना घर नहीं था, ऐसा बोला जाता है, ठीक है। और फिर उसके बाद मोदी जी ने और बहुत सारे congress आ, मतलब बहुत सारे बीजेपी के नेताओं ने ये इलेक्शन में इसका खूब इस्तेमाल किया था कि मोदी जी ने तो बोला था sitaram kesri एक दलित थे, दलित नहीं थे sitaram kesri, ठीक है ना। तो ये कहानी थी sitaram kesri की, यकीनन बहुत ही बढ़िया मौका था और इनके बारे में चर्चित था कि ना खाता ना बही जो चचा केसरी सहे कहे वही सही। ये कहानी थी sitaram kesri की। आई होप आपको पसंद आई होगी। खुश रहिए, पढ़ते रहिए। This is Siddhant Agnihotri signing off.